हालो स्टूडेंट गूड इवनिंग आज हम आपके सामने लेकर आए हैं अपना नया वीडियो जिसमें आज मिल्क दिवस के रूप में कुछ महत पुर्परस्ण और उससे रिलेटेट कुछ जानकारिया रहेंगी तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब के रूप में तो आए इस संबंद में कुछ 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 भी करते हैं और इससे रिलेटेट कुछ जानकारिया भी आप लोगों को देते हैं तो विश्व दुख दिवस की जो शुरुआत थी वह एक जून 2001 से शुरू किया गया था और आज इसको पूरा 20 साल हो गया मनाते मनाते तो यह जो शुरू करने वाली संस था जो आजनाइजेशन था जिसने इसको शुरू किया था विश्व दुख दिवस को वो था फूटेड एग्री कल्चर और जैसर जैने कि आफ हो तो एबलिश्मेंट हुआ था वर्ड फूटडे के दिन तो वर्ड पाटर जो है वो रोम इटली में है और इस साल की जो दुख दिवस की जो थीम है वो है पर्या ब्रड पोसड और समाजिक आर्थिक ससकती करण के साथ साथ डेरी छेत्र में इस्थिर्था यानि कि सश्टनेविल्टी इन डेरी सेक्टर इलॉंग विद्धा इंपावरिंग दा इन्वार्मेंट नूटिशन एंड सोचियो एकनॉमिक तो यह थीम इस बार की किस ने दिया यह थीम दिया इस बार की युनाइटेड नेसंस ने और यह विश्वत दुख दिवस एक ज गीज कुरियन का जन्म हुआ था इनको मिलक मेन आप इंडिया भी बोलते और यह फायदर आप वाएट रिवेल्लीवेशन के जनक भी बोले जाते हैं डाक्तर बर्कीज कुरियन और इन्होंने बहुत से उपलब्दियां बहुत से अवाड हासिल किये हैं अपने छेत्र में तो इनका जो जनम हुआ था वो 26 नॉम्बर 1921 को कोजी कोड केरल में हुआ था और इनको 1989 में बर्ड फूट प्राइज के रूप में नवाजा गया था और यह अमूल के संस्तापक भी रहे थे उस समय तो अमूल का जो स्तापना हुआ था वो 14 स्थमबर 1946 में अमूल का इस्टैबलिश्मेंट किया गया था तो अमूल का बहुत इंपॉर्टेंट क्यूस्ट बनेगा यहां पर जैसे अमूल है तो अमूल का पूरा नाम क्या है अमूल मतलब की आनेंद मिल्क यूनियन लिम्टेड और जैसा कि आप कुछ कुछ क्यूस्टन भी देख लेते हैं हम लोग आज के इस एक जून के दिवस के रूप में विस दुख दिवस के रूप में और हां एक जून को और एक इंपॉर्टेंट दिवस है जिसको अंतर र आश्टी बाल दिवस एक जून को मनाया जाता है और चौदा नॉंबर को क्या मनाया जाता है बाल दिवस के रूप में ज्यान रखेएगा दोस्तों ये क्यूस्टन साब लोग तो चलते हैं अब कुछ क्यूस्टन्स की और जैसे पहला क्यूस्टन है किस दूद में वसा का प्रतित सबसे अधिक होता है चौर आप्षन यहां पर दियें आपके गाय का दूद भैस का दूद मानो का दूद बकरी का दूद तो इन में से आपको सही आंसर टिक करना है ज़्यदा होता है एन एक पर आप्संस जैसा कि 6.5 परसेंट या 6.5 ग्राम बोले तो वसा का प्रिस्टत होता है और गाय के दूद में जो होता है वो 4.1 परसेंट रहता है नेक्स्ट कुस्टन देखते हैं दूद के परिरक्षण के लिए निम लिखत में से किस तकनीक का प्रियोक किया जाता है तो उसने कौन सी तकनीक का इस्तिमाल किया जाता है तो इसमें सही आप्सन होगा पास्चुराइज़शन नेक्स्ट कुस्टन देखते हैं दोस्तों तो ताजे दूद का प्यच कितना होता है तो ताजे दूद का प्यच कितना होता है आप लोग इसमें देखें यह इसका आपसन है जो 6.5 से 6.7 यह सी आपसन इसका सही है और दूद एक प्रकार का परिछेपड है या मिस्तरण है बोलते हैं किस तरीके गया यह जो जल है या पाइसन है तरल गोल है या एरोसेल है किस प्रकार का यह जो हैं तो यह है पाइसन इसका सभी अंसर भी है और अगला question देखते हैं दूद में कॉन सा प्रोटीन पाया जाता है तो दूद में जो है किसी मुक्ता प्रोटीन पाया जाता है इसमें और नेक्ट क्रिश्टन देखते हैं दूद्ध प्रोटीन में कौन सा अमीनो एसेट प्रिच्र मातरा में पाया जाता है तो दूद्ध प्रोटीन में अमीनो एसेट कौन सा रहता है लाइसेन में थ्योनेन, सिस्टीन, प्रोलाइन, चार आपस सटेगा इसमें शुटो ऩिएा लाइसिन के चय सीन किस प्रकार की प्रोटीन नहीं आञे या और बिलकु और अफन की तो यह सब क्रेक्ष्ण को देखे हैं किस प्रकार के दूद में व्यक्तकी मात्रा सबसे कम होती है यहां पर चाहर हैं टोंड मिल्कु डाबल टोंड मिल्केश्वाले दूध ब्रता सबसे कम होती है नेक्ष्ट क्ष्जिन रखते हैं किस दूध किस vitamin का खराप्स रोत है कम बोले तो कर रोत है किस प्रकार के vitamin का है तो यहाँ पर चार option देए vitamin A vitamin B vitamin C or vitamin D तो इसमें correct option है आपका answer numbers vitamin C क्योंकि vitamin C दूद में बिल्कुल नहीं पाया जाता है और next question देखते हैं किस भोजन को संपुड भोजन के रूप में जाना जाता है तो यहां पे तो चार आप्शन यहां भी है अंडा, दूद, दलहन, मास तो संपुड भोजन के रूप में सिर्क दूद को ही संग्या दी गई है तो संपुड भोजन के रूप में आपे दूद का कुथनांग क्या है कुथनांग बोले तो boiling point यानि कि boiling point कितना होता है दूद का यहाँ पर तो यहाँ पर चार आपसन दिये हैं 100 degree Celsius 100.2 degree Celsius 99.5 degree Celsius या नो नो आप दी जिन में से कोई नहीं तो यहाँ पर जो सही आपसन होगा वो 100.2 degree Celsius होगा और वो ऐसे boiling point जो water का रहता है वो 100 degree Celsius रहता है और यहाँ दूद का 100.2 है और कुछ questions और है कामन आप लोग नोट कर लीजिएगा उनको भी जैसे कि यहाँ पर दूद का कुथ नहांक पूछा था तो यह question और बन जाता है यहाँ पर कि दूद का प्रीजिंग पाइंट कितना रहेगा दूद का जैसे माइनस पांच डिग्री हो गया यह आप्सन यह जीरो पाइंट 55 डिग्री हो गया माइनस में सब माइनस 18 डिग्री सेल्सियस हो गया यह जीरो डिग्री सेल्सियस हो गया तो उन मेंसे कौन सा अप्संज होगा वह सही होगा तो दूद का जो हमांग होता है वह आप लोग धान दीजेगा माइनस 0.55 degrees Celsius होता है ठीक है दोस्तों और नेक्ट कुछ क्यूस्टन्स और है अरली बताते हैं आप लोगों को आप नोट कर लिए अपने इंबुक्स में या आपने रजिस्टर में तो जैसे मा का दूद जो है पहला दूद जो होता है उसको किस नाम से जाना जाता है तो उसको जानत की मतलब किसके कारण होता है हल diff xu कलर तो जो यलोallas कलर होता है जैसे काओ गाय का मिलो तो अलका का हलो रिटा है तो ऑमकरोटीन के कारण रेता है तो खीक है मेरे श्टुडेंट और जैसे रेक स्टूर्डन वर मन रहा है यहां पर जैसे musimy शुट लेक्टोज होती है और लग्त स्वाल सब्सक्री ऐसका गलुकोज pathoc Price Pro да अबwatch का पर में कैसीन के लाबनावा और प्रोटीन पाई जाती है जैसे वे प्रोटीन होती है कैसीन और वे दो प्रोटीन रहती हैं तो केसी जो होती है फ्रौ फस्क्रॉटियो जरूर बताएगा और चैनल को सब्सक्राब करें वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के सात में